जिनको नॉनवेज पसंद है उनके लिए मटन कीमा तो हमेशा से ही खास रहता है। बट आपको पता चलेगा कि ये बहुत इजी है, इसमें कोई मैरिनेशन की ज़रूरत नहीं है, कुकर में बना सकते हैं, वो भी देसी स्टाइल में। तो आगे आपको देखना पड़ेगा। Hello friends, welcome to my channel kitchen to table with Neetu, आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे मटन कीमा मेरे स्टाइल में। तो जब भी हम मटन बनाते हैं तो प्याज का रेशियो बहुत इंपॉर्टेंट है। जितना मटन है आपको उतना ही प्याज करीब करीब तो लेना ही पड़ेगा। यहाँ पे मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम प्याज लिया है और उतना ही मेरा मटन है। अगर आपका हाफ के जी है तो आप चार सौ ग्राम तक तो लीजिएगा ही लीजिएगा। बस इसे लंबा लंबा पतला पतला काटना है, जैसे मैंने यहाँ पे कट किया वैसे ही आप इस स्टाइल से बना के देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। फिर हम लोग ड्राई मसाला कॉम्बिनेशन लेते हैं। यहाँ मैंने भर के एक टीस्पून जीरा पाउडर दिया है। क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप मसाला डबल करिएगा। वन फोर्थ काली मिर्च है, फिर हाफ टी स्पून गरम मसाला है, फिर हाफ टी स्पून हल्दी है। उसके बाद ये वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर है, तीखा आप बढ़ा सकते हो। ये थोड़ा सा जायफल का पाउडर है, नटमेग पाउडर वन फोर्थ टी स्पून। और ये देगी मिर्च है, कलर्ड मिर्च। सूखे या खड़े मसालों में मैंने एक टीस्पून जीरा लिया है, दो मिर्च है, उसके बाद एक इंच दालचीनी है, बड़ी इलायची है, बहुत अच्छा लगता है बड़ी इलायची, थोड़े से लौंग है चार पांच दाने, फिर चार पांच दाने काली मिर्च है और एक तेज पत्ता। हम लोग ये खड़े मसालों को थोड़ा रोस्ट कर लेंगे, बहुत अच्छा खुशबू भी आता है, फ्लेवर डबल हो जाता है। आपको बस दो तीन मिनट करना है, आप खुद देखिएगा कि जीरा का थोड़ा कलर हो जाता है और पूरा किचन जो है इसकी खुशबू से भर जाता है। तो ये हो गया है, हम गैस बंद करेंगे। मटन पहले से मैंने क्लीन कर लिया है। यहाँ पे मैंने तेल लिया है साठ एम एल, मतलब चार टेबलस्पून तेल तो लेना होगा, मटन आप डेली नहीं बनाते हैं और तेल कम डालेंगे तो अच्छे से बनेगा नहीं। फिर बस जब तेल धुआंधार गर्म हो जाए, मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ करती हूँ, आप जो भी तेल यूज़ करते हैं आप यूज़ करिए। और प्याज को ट्रांसलूसेंट करना है पहले, बहुत स्टीम है। जब ये प्याज ट्रांसलूसेंट हो जाएगा तो हमने जो खड़े मसाले डाले हैं उसको भी डाल देंगे और फिर थोड़ा प्याज को और फ्राई करना है, मतलब प्याज हाफ फ्राई हो जाना चाहिए तभी हम लोग कीमा डालेंगे, उसके पहले नहीं डालेंगे। तो ये देखिए, जब आपका प्याज का ऐसा कलर आता है, हाफ फ्राई हो जाता है, तब हम यहाँ पे कीमा डाल देंगे। और ये जब हम लोग कीमा डालेंगे तो हम लोग थोड़ा सा गैस को बढ़ा देंगे ताकि वो कीमा को अच्छे से फ्राई करना है। पाँच मिनट के बाद आपको गैस मीडियम स्टीम में करना है। ये देखिए, इसके बाद हम लोग ये एक चम्मच, जो घर का चम्मच होता है, भर के अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार, हमारा जो सूखा मसाला है, जो कॉम्बिनेशन है उसको, उसको भी अच्छे से फ्राई करेंगे चार पाँच मिनट। जब ये थोड़ा सा तेल वेल रिलीज़ कर देगा तब हम लोग पानी डाल के सीटी लगाएंगे।
इसका कलर देख रहे हैं कितना खूबसूरत आ रहा है। पानी मैं थोड़ा-थोड़ा करके डालती हूँ क्योंकि एक बार में ज़्यादा डालने से फिर आप कम नहीं कर सकते, तो थोड़ा कम लग रहा है। और ग्रेवी आपके हिसाब से है। यहाँ पे मैंने लगभग एक कप पानी डाला है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि इंडक्शन में थोड़ा जल्दी सीटी लगता है। और मैं टोटल चार सीटी लगा रही हूँ, टोटल चार सीटी, क्योंकि मटन को कुक करना बहुत ज़रूरी है। तो जब ये चार सीटी हो जाएगा उसके बाद हम लोग इसको चेक करेंगे। ये लगभग हो गया है। चलिए अब देखते हैं क्या सिचुएशन है। देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है। ये थोड़ा सूखा ही होता है, बट आप घर में बना रहे हैं, गीला बनाइए सूखा बनाइए, सिर्फ आपके हाथ में है। तो बस मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ और थोड़ा सा धनिया पत्ता से गार्निश कर रही हूँ। ये बहुत इजी रेसिपी है और आप ट्राई करिए, डेफिनेटली आपको पसंद आएगा। तो मेरे चैनल को देखते रहिए, शेयर करिए। फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, thank you.